नमस्कार, news aaj में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ राजकुमारी। राजधानी भोपाल में जिला केंद्रीय सहकारी बैंक कर्मचारी अधिकारी संघ ने सहकारी बैंक कर्मियों के प्रति मध्यप्रदेश शासन की भेदभावपूर्ण नीतियों के खिलाफ सहकारिता मंत्री विश्वास सारंग को ज्ञापन सौंपा। साथ ही सभी कर्मचारियों ने मांगे नहीं माने जाने पर अनिश्चितकालीन हड़ताल करने की चेतावनी दी है। सहकारी बैंकों के सभी कर्मचारी अधिकारियों ने सरकार की नीतियों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया और मंत्री विश्वास सारंग को ज्ञापन सौंपा। सहकारी बैंक कर्मचारियों ने प्रदेश के सहकारी बैंकों एवं पैक्स के कर्मचारियों के लिए सातवां वेतन आयोग लागू करने की मांग रखी। साथ ही सरकार के 800 संविदा कर्मचारियों को निकालकर नए कर्मचारियों की भर्ती के निर्णय को वापस लेने की मांग रखी। कर्मचारियों ने मांगे नहीं माने जाने पर 1 जुलाई को प्रदेशव्यापी अनिश्चितकालीन हड़ताल करने की चेतावनी दी है।
कोऑपरेटिव बैंक में काम करने वाले 800 संविदा कर्मचारियों को निकालने का निर्णय लिया है। उनकी जगह नियमित भर्ती करने का निर्णय लिया है। उज्जैन जिले में निकाल दिया गया है, भोपाल जिले में निकाल दिया गया है, जिसके, जिसका विरोध करते हुए हमने आज माननीय सहकारिता मंत्री विश्वास सारंग जी को ज्ञापन दे गए हैं। हमारे साथ नियमित कर्मचारी संघ के अध्यक्ष भी हैं। तेईस तारीख से नियमित कर्मचारी और संविदा कर्मचारी दोनों प्रदेश व्यापी हड़ताल पर जा रहे हैं। एक जुलाई से अनिश्चितकालीन हड़ताल है, तेईस जुलाई को एक दिवसीय धरना है। यदि हमारी मांगें मानी नहीं गई और संविदा कर्मचारी को वापस नहीं लिया तो प्रदेश में ढाई लाख संविदा कर्मचारी और नियमित कर्मचारी उग्र आंदोलन करेंगे।
वहीं सहकारिता मंत्री विश्वास सारंग का कहना है कि किसी भी प्रकार के निर्णय को लेने से पहले वे सभी सहकारी बैंकों की वित्तीय स्थिति देखेंगे। उन्होंने कहा कि वे किसान आंदोलन जैसी नौबत नहीं आने देंगे। इसके अलावा मंत्री विश्वास सारंग ने 800 संविदा कर्मचारियों को निकालने की बात को सिरे से खारिज कर दिया।
कर्मचारियों ने अपनी कुछ बातों को लेकर मुझे एक मांग पत्र दिया है। मुद्दे बहुत सारे ऐसे हैं जो कि बहुत दिनों से चल रहे हैं, जिन पर अलग-अलग स्तर पर जानकारी इकट्ठी करनी है। मैंने आज निर्देश दिए हैं कि जितने भी मुद्दे हैं उनकी जानकारी इकट्ठी की जाएगी और हमारे सहकारी बैंकों की जो भी वित्तीय स्थिति है उसमें उसको ध्यान में रखते हुए जो भी कर्मचारियों के हित में होगा वो निर्णय लिया जाएगा। नहीं, देखिए, निकालने की कोई प्रक्रिया नहीं है। ये कुछ कंफ्यूजन क्रिएट किया गया है। नई भर्ती का मतलब ये नहीं कि पुराने निकाले जाएंगे।
अब सवाल ये उठता है कि जब संविदा कर्मचारियों को निकाला ही नहीं तो हड़ताल की नौबत क्यों आई? भोपाल से ब्यूरो रिपोर्ट, news aaj। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए news aaj।